प्रश्न नंबर तेरह बच्चों, आपको फिर से मैं एलिमेंट्री रो ऑपरेशन प्रारंभिक संक्रिया की विधि का उपयोग करके आयु ए बराबर रो वन में पढ़ रहा हूँ, रो वन के अवयव है zero one two, row two के है one two three, row three के है थ्री वन वन, यानी कुल मिला के A matrix three into three order का है। ए बराबर पुनः ब्रैकेट के अंदर ध्यान दें एलिमेंट्स को, row one row two row three को क्रमबस क्रमबद्ध ढंग से मैं पढ़ रहा हूँ, zero one two one two three three one one का प्रतिलोम आयु इनवर्स MATRIX ए इनवर्स उसका कोड है, ज्ञात कीजिए। ए इनवर्स ज्ञात कीजिए। ए दिया है उसका प्रतिलोम आयु इनवर्स MATRIX आपको ज्ञात करना है।
बच्चों, आपने अभी देखा कि मैंने दो सवाल आपके सामने प्रस्तुत किए, उसमें ए इनवर्स निकालकर इसकी सहायता से समीकरण निकाय उस सिस्टम को सॉल्व किया। जानबूझ से मैंने दो वेरिएबल वाले लिए, तीन वेरिएबल वाले इक्वेशन को भी सॉल्व किया जा सकता है। इससे संबंधित सवालों को आप जरूर करिए। इसके बाद मैंने आपको दो ही ऑर्डर का MATRIX लिया, तीन ऑर्डर का होगा, लंबा कैलकुलेशन होगा, लेकिन कंसेप्ट और फंडामेंटल बातें वही है, उसका तरीका वही है। मल्टीप्लिकेशन प्राप्त कर हमने इस MATRIX से ए इनवर्स प्राप्त किया, जैसे इसके पिछले वाले सवाल में आपने देखा क्वेश्चन नंबर 12 में, और आपने ये सीखा कि इसकी सहायता से समीकरण निकाय को हमने किस प्रकार से आ, हल किया। क्वेश्चन नंबर 13 में हम पुनः रिपीट कर रहे हैं, क्योंकि मैं देख रहा हूं कि प्रारंभिक संक्रियाओं का उपयोग कर, प्रारंभिक संक्रिया को का उपयोग करके एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन मेथड्स से किसी MATRIX को सॉल्व करना का कंसेप्ट अलग है। पुनः रिपीट कर दूं कि किसी MATRIX का जो क्वेश्चन में दिया है A is equal to question number 13 में आप ध्यान देंगे तो स्पष्ट रूप से आपको नजर आ रहा है कि क्वेश्चन नंबर 13 में ए MATRIX जो है वो, वो थ्री इंटू थ्री ऑर्डर का है, थ्री इंटू थ्री ऑर्डर का है। तो बच्चों ए MATRIX जो है वो किस रूप में दिया है, थ्री इंटू थ्री ऑर्डर का है, उसके अवयव कैसे हैं, ध्यान से अवयवों में गलती ना करें। Zero one two, one two three और थ्री वन वन। निश्चित रूप से ये थ्री इंटू थ्री ऑर्डर का है, तीन रो है इसमें और तीन कॉलम है, तो थ्री इंटू थ्री ऑर्डर का ये MATRIX है, ये स्क्वायर MATRIX है। इसको हम इक्वेशन नंबर 1 कह दें।
और प्रश्न ये कह रहा है कि प्रारंभिक, ध्यान देंगे, प्रारंभिक प्रारंभिक संक्रिया, संक्रियाओं का उपयोग कर, प्रश्न में विशेष ध्यान देंगे, उपयोग कर ए इनवर्स ज्ञात करना है। किसका? ए का प्रतिलोम आव्यूह ज्ञात करना है। तो हम यहाँ पर A inverse is equal to adjoint of A जानते हैं अपॉन डिटरमिनेंट ए, इस मेथड से नहीं करेंगे। इसमें नौ कोफैक्टर होते हैं, आपको मालूम है। तो इस प्रकार के सवालों को हल करने का जो तरीका है वो थोड़ा सा कंसेप्चुअल बेस पर मैं कहूँगा कि थोड़ा सा कैलकुलेशन मिस्टेक होने की संभावना ज़्यादा रहती है। तो बच्चों कैलकुलेशन पर विशेष ध्यान देंगे और ये सीबीएसई का काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है जो प्रारंभिक संक्रियाओं का उपयोग कर ए इनवर्स ज्ञात करने बोल रहा है। तब आप इस मेथड का इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो बच्चों ध्यान देंगे कि मैंने कल दो ऑर्डर का ए, ए इनवर्स प्रारंभिक संक्रियाओं पर बताया था और उसमें वही इंस्ट्रक्शन दिया था और उसमें कैलकुलेशन जल्दी हो गया। इसमें कैलकुलेशन लेंदी होने की संभावना है। एनीवे, लेकिन फंडामेंटल कॉन्सेप्ट वही है जैसे कल बताया था कि ए बराबर हम लिख सकते हैं आई इंटू ए। तो ए जो MATRIX है हमें कैसा दिया है, ध्यान से नोट करेंगे, zero one two one two three three one one, और आई जो होगा वो I three order का ही MATRIX होगा और वो MATRIX किसके रो एलिमेंट, मुख्य विकर्ण एलिमेंट वन वन होंगे, बाकी शेष एलिमेंट्स उसके समस्त अवयव जीरो जीरो होंगे। तो इसके जगह पर हम one zero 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 one zero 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 one ऐसा MATRIX और इसको A as it is note करेंगे। ये टेक्निक है ए इनवर्स ज्ञात करने की प्रारंभिक संख्या का उपयोग करने करके। तो बच्चों आप ध्यान दे रहे होंगे कि हम यहाँ पर आ, इधर लेफ्ट साइड का, कल भी यही कह रहा था मैं, ये थ्री इंटू थ्री ऑर्डर का है, लेंदी सवाल हो गया, बड़ा सवाल हो गया, लेकिन तरीका वही है। तो हम किसी भी तरह से आ, आ, इसमें आपको मालूम है कि यूनिट MATRIX प्राप्त करने की कोशिश करेंगे, यानी इसके लेफ्ट साइड में, यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसके लेफ्ट साइड में यहाँ पर यूनिट MATRIX यानी इस रूप में प्राप्त करने की कोशिश करेंगे। तो पहले ही इसमें गड़बड़ नजर आ रहा है, इसमें दिख रहा है कि जीरो वन जीरो है, और जबकि मैं यूनिट MATRIX प्राप्त करना चाहता हूं यहां, तो क्यों ना हम आर, ये पहला वाला आ, को आर वन पहला रो, ये दूसरा रो, ये तीसरा रो, तो इसके आर यूनिट MATRIX हम प्राप्त करना चाहते हैं, इस बात पर आप विशेष ध्यान दें। जब मैं इसको इंटरचेंज कर दूंगा तो ये समस्या हल हो जाएगी। तो इस यहाँ पर कौन सी संक्रिया उपयोग में लाएंगे, कौन सा ऑपरेशन उपयोग में लाएंगे, संक्रिया ऑपरेशन बोलते हैं। आर वन इंटरचेंज कर रहे हैं are to से। आप देखिए इसको इसके जगह पर, इसको इसके जगह पर हम कर दें तो वन टू थ्री ऊपर आ जाएगा, जीरो वन टू नीचे आ जाएगा और थ्री वन वन अपने जगह पर रहेगा। तो जो संक्रिया का उपयोग हमने लेफ्ट साइड में किया है उसी संक्रिया का उपयोग राइट साइड में भी करेंगे। इसका रो टू जीरो वन जीरो है तो वो ऊपर आ जाएगा, इसका R one one zero zero है तो नीचे आ जाएगा, और ये एज it is रहेगा जैसे यहां है थ्री वन वन, तो जीरो जीरो वन और ए MATRIX होगा। उससे फायदा क्या हुआ बच्चों, मैं पहले ही बता चुका हूं कि हम लेफ्ट साइड का प्रारंभिक संक्रिया का उपयोग करते समय इस बात का ध्यान रखेंगे कि हम किसी भी तरह से चाहे जैसा भी कैलकुलेशन करना पड़े, वो हमारी सोच पर आधारित है कि हम इसको यूनिट MATRIX में I zero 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 one zero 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 one में इसको लेफ्ट साइड को बदलना चाहते हैं, इसलिए हमने वन को ऊपर कर दिया। अब देखिए कि यदि मैं इसको जीरो कर लूं, ये जो थ्री दिख रहा है, ये देखिए यहां जीरो है, यूनिट MATRIX बनाना चाहता हूं लेफ्ट साइड में, तो इसको जीरो लाने के लिए इसका तीन गुना, फर्स्ट रो का तीन गुना इसमें घटा दूं तो जीरो हो जाएगा। हमको इससे जीरो से मतलब है, ये जीरो आ जाए। ये यहां देखिए, यहां जो साइड में लिखा हूं ये काफी इंपॉर्टेंट है। मैं इसको यूनिट MATRIX बनाना चाहता हूं, तो संक्रिया कौन सा उपयोग में लाएंगे हम, संक्रिया आर थ्री में हम चेंज कर रहे हैं, आर थ्री में तीन गुना आर वन का घटाएंगे, उसके समस्त एलिमेंट में तीन का गुना करके उसके आर वन के, आर थ्री के एलिमेंट के साथ माइनस करेंगे। इसका मतलब पहला रो वैसे ही का वैसे ही रहेगा, जीरो वन टू जीरो रहेगा, और टू ही रहेगा। इसका तीन गुना, एक का तीन गुना तीन, तीन में से तीन गया जीरो, इसका तीन गुना छः, तीन दूनी छः, एक में से छः घटा ऋण पाँच, इसका तीन गुना तीन तिया नौ, एक में से नौ घटा ऋण आठ। इस कैलकुलेशन को बच्चों आप विशेष ध्यान रखेंगे और यही प्रक्रिया यहां भी करेंगे कि हम आर थ्री में चेंज कर रहे हैं, इसका मतलब फर्स्ट रो और सेकंड रो में कोई चेंज नहीं आ रहा है। इसका तीन गुना जीरो का जीरो से, अ, तीन गुना घटाएंगे तो जीरो आएगा, इसका तीन गुना जीरो से घटाएंगे तो माइनस तीन आएगा, ये जीरो का तीन गुना जीरो आएगा तो वन ही आएगा। तो और ए हम एज it is note कर लेंगे। यानी कुल मिला के आप देख रहे होंगे कि मैं इधर कॉन्सेंट्रेट हूं, जीरो जीरो ला लिया मैंने, ये देखिए जीरो जीरो ला लिया। अब सवाल उठता है कि हम, आ, इस एलिमेंट को जीरो कर दे, ये देखिए जीरो है, तो क्या तरीका हो सकता है? कोई भी तरीका सोच सकते हो आप। तो तरीका यह है कि इसका पांच गुना, एक का पांच गुना पांच होगा, इसमें जोड़ देंगे तो जीरो हो जाएगा। तो बहुत अच्छा आइडिया है कि हम इसका पांच गुना, सेकंड रो का में पांच गुना, क्या, क्या संक्रिया लिख दे रहा हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। संक्रिया आर, आर थ्री में हम चेंज करना चाह रहे हैं। आर थ्री में मैं पांच गुना are to के एलिमेंट के अवयवों के साथ जोड़ रहा हूं। इसका पांच गुना इसमें जोड़ूंगा तो जीरो मिलेगा, इसका पांच गुना दस जोड़ूंगा तो ऋण आठ में दस जोड़ूंगा तो दो आएगा। तो जो चेंजेस आया है लेफ्ट साइड के MATRIX में, वो चेंजेस क्या आया, वन जीरो जीरो तो ऑलरेडी है, टू थ्री वैसे ही है, एक दो वैसे ही है। इसका पांच गुना इसमें जोड़ूंगा तो ऋण पांच धन पांच जीरो, इसका पांच गुना पांच दूनी दस, ऋण आठ में दस जोड़ूंगा तो आपको ऋण आठ धन दस दो मिलेगा। और यही प्रक्रिया यहां भी करना पड़ेगा कि जीरो वन जीरो हम वैसे ही रखेंगे और इसका पाँच गुना इसमें जोड़ेंगे तो पाँच गुना पाँच आएगा, तो ये तो ऐसे ही लिख लीजिए पहले। इसका पाँच गुना जीरो में जोड़ेंगे तो पाँच, ये जीरो का पाँच गुना जीरो आएगा, ये ऋण तीन ही रहेगा। इसका जीरो से पाँच गुना करेंगे तो जीरो आएगा तो एक ही रहेगा। और ए एक MATRIX उसी फॉर्म में आपको नजर आ रहा है। तो कुल मिला के आप देख रहे होंगे बच्चों कि मैं किसी भी तरह से, चाहे जैसा भी मुझे सोचना पड़े एग्जामिनेशन हॉल में, मैं इसको यूनिट MATRIX में बदलने की कोशिश कर रहा हूं। यह है प्रारंभिक संक्रियाओं का उपयोग, इसलिए ये कठिन है, ये सोच पर है, कोई निर्धारित फार्मूला नहीं है। अब बच्चों आप क्या सोचा जाए ताकि, अ, ये बात स्पष्ट हो जाए कि फिर हम ये सोचें कि यहाँ जीरो ला लें। ये देखिए लेफ्ट साइड में, लेफ्ट साइड में मैं इसको यूनिट MATRIX में बदलना चाहता हूँ, तो इसका यदि मैं जी, इसको सेकेंड रो को, अ, थर्ड रो से माइनस कर दूँ तो मेरे ख्याल से ये जीरो हो जाएगा, दो में से दो घटा तो जीरो आ जाएगा। तो एग्जामिनेशन हॉल में मुझे सोचना पड़ेगा क्या संक्रिया, संक्रिया ऑपरेशन, अप्लाइंग द ऑपरेशन, क्या are to में चेंज कर रहा हूँ R two minus R three. तो मैं इस बात को यहाँ स्पष्ट कर दूँ कि ये तीन ऑर्डर का MATRIX है, <coughs> वन टू थ्री वैसे ही आएगा। मैं कर रहा हूँ are to में से are to ये है देखिए, और आर थ्री ये है, इसका <coughs> इसमें से इसको माइनस कर रहा हूं तो ये तो जीरो ही रहेगा, <coughs> इसमें से इसको माइनस करूंगा तो जीरो ही रहेगा, आ, सॉरी वन आ जाएगा, यहाँ वन लिख देता हूं। दो में से दो को माइनस करूंगा तो जीरो आ जाएगा और zero zero two as it is आएगा। फिर आप देखिए ये जीरो यूनिट MATRIX में बदल गया, ये बदलने की तरफ अग्रसर है। हम जी इसको यूनिट MATRIX में बदलने की कोशिश कर रहे हैं और जो संक्रियाओं का पालन हम लेफ्ट साइड में कर रहे हैं उसी संक्रिया का, का पालन राइट साइड में करेंगे, अदरवाइज, अ, रॉन्ग हो जाएगा। तो one zero one zero as it is रहेगा, इसमें से इसको घटाएंगे वन, एक में से पाँच घटा ऋण चार, जीरो में से ऋण तीन घटा तो ऋण ऋण धन तीन, जीरो में से एक घटा तो, अ, ऋण एक, और पाँच ऋण तीन एक ऐसे ही रहेगा और ए को हम एज it is note करेंगे। तो बच्चों आपने देखा कि धीरे-धीरे हम इसको यूनिट MATRIX बनाने की कोशिश कर रहे हैं लेफ्ट साइड को, और राइट साइड के एलिमेंट्स को हम सावधानी से बिना कैलकुलेशन मिस्टेक किए ऐसा कर रहे हैं।
हर जगह आप देख रहे होंगे कि बच्चों इसमें आप सावधानी इस बात का रखेंगे एग्जामिनेशन हॉल में, इसमें न्यूमेरिकल कैलकुलेशन मिस्टेक बहुत होती है बच्चों, इसलिए मैं बहुत बहुत सावधानी से इसके कैलकुलेशन को आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। आपने इस स्टेप तक अच्छे से समझ लिया होगा। आप देख रहे होंगे कि मैं लेफ्ट साइड को यूनिट MATRIX में बदलने की कोशिश कर रहा हूँ और जिस संक्रिया का जिस रूप में कैलकुलेशन मैं लेफ्ट साइड में करता हूँ उतने ही वैसा ही एज it is calculation मैं राइट साइड में करता हूँ और ए की पूरी की पूरी वैसी की वैसी नकल करता हूँ। तो बच्चों यहाँ तक आपने इसको समझा होगा। अगले स्टेप पर हम फिर से ध्यान देंगे। तो बच्चों आपने देखा कि आपने ये भी महसूस किया होगा कि लेफ्ट साइड को मैं यूनिट MATRIX में बदलने की कोशिश कर रहा हूँ और धीरे-धीरे सारे एलिमेंट इसी फॉर्म में one zero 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 one zero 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 one के रूप में लाने का प्रयास कर रहा हूँ। आ, ये यूनिट MATRIX पर जरूर ध्यान दीजिए बच्चों। तो लेफ्ट साइड के को मैं यूनिट MATRIX का आ, मैं बदलने की कोशिश कर रहा हूँ और आ, राइट साइड में उन्हीं संक्रियाओं का उपयोग कर रहा हूँ। तो अब आप सोचिए कि ये सारे एलिमेंट जीरो जीरो हो गए, ये देखिए जीरो, are to का जीरो, आर थ्री का जीरो और ये, ये भी जीरो हो गया है। तो ये तो वन है, इसको डिस्टर्ब करने की ज़रूरत नहीं है, यूनिट MATRIX से मिलता जुलता है। तो आपके दिमाग में एग्जामिनेशन हॉल में ये कैलकुलेशन कैसे आएगा, आप इस बात को अच्छे से पकड़िए। आपको सोचना होगा कि लेफ्ट साइड को मैं यूनिट MATRIX में बदल रहा हूँ और जिस संक्रिया, संक्रियाओं का, ऑपरेशन का उपयोग यूज कर रहा हूँ, अप्लाई कर रहा हूँ, उस संक्रिया का, उस ऑपरेशन का उपयोग राइट साइड में भी कर रहा हूँ। अदरवाइज बैलेंस नहीं रहेगा, अदरवाइज वो गलत हो जाएगा। तो बच्चों अब जो संक्रिया अप्लाइंग द ऑपरेशन संक्रिया क्या कर रहा हूं मैं, आर वन में चेंज कर रहा हूं इसको जीरो लाने के लिए, टू को जीरो लाने के लिए। तो आर वन में, आर टू, ये आर वन है, ये are to है और ये आर थ्री है, ये are to है। तो are to के एलिमेंट का दुगना हम मैं माइनस कर दूं तो शायद ये मकसद पूरा हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, ये एलिमेंट टू जीरो हो जाएगा, वन का दुगना, एक का दुगना इसमें मैं माइनस कर रहा हूं, और जीरो का दुगना तो जीरो ही है, उसको तीन में इफेक्ट नहीं पड़ेगा।
तो सवाल ही नहीं उठता कि ये हम धीरे-धीरे यूनिट MATRIX की तरफ अग्रसर हो रहे हैं। तो इस संक्रिया का उपयोग यदि मैं करता हूं तो वन जीरो और जीरो का तीन गुना, दुगना इसमें माइनस करेंगे तो तीन ही रहेगा ये, और जीरो वन जीरो ये वैसे का वैसे ही रहेगा, जीरो जीरो टू वैसे का वैसे ही रहेगा। तो जिस संक्रिया का उपयोग इसका दुगना, एक का दुगना दो में, एक का दुगना दो होगा, दो में से दो माइनस होगा तो टू माइनस टू जीरो हो गया। वन में कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ये जीरो है, थ्री में कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ये जीरो है। और एज it is जो संक्रिया आपने लेफ्ट साइड में उपयोग में लाई है वही संक्रिया राइट साइड में भी लाएंगे। हमने क्या किया, आ, सेकंड रो का, सेकंड रो का दुगना इसमें माइनस किए, तो इसका दुगना माइनस आठ होगा, उसको माइनस करेंगे तो आठ आ जाएगा ये। भाई इसका दुगना तो, आ, माइनस आठ होगा, माइनस माइनस प्लस आठ आ जाएगा। इसका दुगना तीन का दुगना छः, एक में से छः गया ऋण पांच आ जाएगा। इसका दुगना ऋण दो आएगा तो ऋण दो, अ, जीरो में से घटाएंगे तो ऋण ऋण धन दो, ये दो आ जाएगा। और ये बाकी एलिमेंट एज it is हम नोट कर लेंगे। इस टेक्निक के, इस प्रकार के कैलकुलेशन पर आप विशेष ध्यान दे रहे होंगे बच्चों। अब आप सोचिए कि ये यूनिट MATRIX मिलने जा रहा है, हमको डिस्टर्ब कर रहा है ये वन, यहां दो है, तो दो को एक बनाने का एक आइडिया मुझे एग्जामिनेशन हॉल में यही समझ में आ रहा है कि इसमें दो का भाग दे दूं तो काम बन जाएगा। यानी आप अब बोर्ड पर ध्यान दें कि संक्रिया मैं कर रहा हूं आर थ्री में चेंज कर रहा हूं, half multiply by R three. इसका मतलब यह है कि एक बटे दो का भाग हम, अ, अ, रो, रो थ्री, ये है रो थ्री, समस्त अवयव के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, इसके भी रो थ्री के साथ, अ, अ, उसका आधा हम कर देंगे तो हमारा मकसद पूरा हो जाएगा। तो लेफ्ट साइड पर पूरा पहले ध्यान दें, one zero three as it is है, जीरो वन जीरो वैसे ही है, और जीरो जीरो दो में एक बटे दो का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये एक हो जाएगा, दो का आधा एक हो जाएगा। और वही काम, अ, राइट साइड में भी करना पड़ेगा कि ये रो थ्री ये है, इसके समस्त अवयव को मुझे दो से भाग देना पड़ेगा। पाँच बटे दो, ऋण तीन बटे दो, एक बटे दो, और बाकी एलिमेंट उसके चार, ऋण चार, तीन, ऋण एक और ये आठ, ऋण पाँच, दो, ऐसे के ऐसे ही रहेंगे और ए MATRIX वैसा का वैसा लिखेंगे। अब देखिए ये लगभग वन जीरो जीरो वन, ये देखिए केवल डिस्टर्ब कर रहा है ये तीन। अब सवाल ही नहीं उठता कि यदि मैं इसको जीरो कर दूं, कैसे, कैसे भी सोचकर यूनिट MATRIX प्राप्त करने की कोशिश कर रहा हूं। लेफ्ट साइड का भाग आप देख रहे होंगे कि ये यूनिट MATRIX की तरफ तीन ऑर्डर के, के यूनिट MATRIX की तरफ यदि दो ऑर्डर का सवाल होता तो दो ऑर्डर में काम करते। इस बात को आप गौर कर रहे होंगे। तो इसका तीन गुना इसमें से माइनस कर देंगे, यानी संक्रिया, अप्लाइंग the operation, संक्रिया क्या करेंगे हम, आर वन में चेंज करना चाहते हैं, आर वन में तीन गुना आर थ्री के एलिमेंट के साथ माइनस कर देंगे। इसका मीनिंग ये है। तो इसका तीन गुना तो जीरो रहेगा, इसका तीन गुना जीरो रहेगा, इसका तीन गुना तीन आएगा, और तीन में से तीन माइनस करेंगे तो जीरो हो जाएगा। तो ये वन जीरो तीन में से इसका तीन गुना, एक का तीन गुना, आर थ्री का समस्त एलिमेंट के का तीन गुना आ, हम माइनस कर रहे हैं तो ये जीरो आ जाएगा, और जीरो आ जाएगा, ये वन, ये वैसे ही का वैसे ही है, ये जीरो जीरो वन पहले से था, यानी कुल मिला के ये यूनिट MATRIX ये देखिए ध्यान से इसके जैसा बदल गया है। लेकिन यहाँ राइट साइड में भी उस बात का इस्तेमाल करना है। हमने आर वन में, आर वन में ये आर वन है, आर थ्री का तीन गुना इसमें से माइनस करना है, तो आठ में से इसका तीन गुना, आठ ऋण पांच बटे दो का तीन गुना पांच तिया पंद्रह, पंद्रह बटे दो हम माइनस करेंगे। अब इसका तीन गुना तीन तिया नौ, तो ऋण पांच में हम तीन गुना ऋण नौ आएगा, तो माइनस करेंगे तो minus minus plus nine upon two हम इसमें जुड़ जाएगा। इसका तीन गुना दो में से माइनस करेंगे तो वो दो माइनस तीन बटे दो, इस प्रकार के एलिमेंट प्राप्त होंगे बच्चों, कैलकुलेशन मिस्टेक ना हो। और ये क्या है, दूसरा रो क्या है, ये देखिए दूसरा रो है are to, वो एज it is note करेंगे, ऋण चार तीन ऋण एक, और ये क्या है पांच बटे दो ऋण तीन बटे दो और एक बटे दो। ये भी थ्री इंटू थ्री ऑर्डर का MATRIX है और ए हम पहले से नकल करते जा रहे हैं। तो लेफ्ट साइड का, लेफ्ट साइड का यूनिट MATRIX में बदल चुका है बच्चों, और ये जीरो वन जीरो आ गया है। इसका देखिए मुख्य विकर्ण के अवयव सभी अवयव वन है और बाकी अवयव जीरो है। आप इस कैलकुलेशन को आप ध्यान से करें। आठ दूनी सोलह, सोलह में से पंद्रह गया एक बटे दो, सवाल ही नहीं उठता, एक बटे दो। पाँच दूनी दस, ऋण दस धन नौ, ऋण दस धन नौ, तो ऋण एक बटे दो। चार कम चार, चार में से तीन गया एक बटे दो, और ये ऋण चार एज it is note कर देंगे, तीन अपने जगह पर है, ऋण एक अपने जगह पर है, और ये पाँच बटे दो अपने जगह पर है, ऋण तीन बटे दो अपने जगह पर है, और एक बटे दो अपने जगह पर है, और ए भी अपने जगह पर है। तो इस तरह से बच्चों आप देख रहे हैं कि लेफ्ट साइड का यूनिट MATRIX में ये बदल चुका है, और यदि मैं इसमें एक बटे दो कॉमन निकाल लूँ या इसमें जैसा भी आप सोचें तो बहुत आसानी से यहाँ तक के स्टेप को आप समझ गए होंगे। हम आगे की कैलकुलेशन में आपको ये बताने की कोशिश करेंगे कि हम ए इनवर्स किस तरह से प्रारंभिक संक्रिया का उपयोग करके हम कैसे इनवर्स प्राप्त करेंगे, अगले स्टेप पर समझेंगे। तो बच्चों आपने देखा कि किस तरह से लेफ्ट साइड का, लेफ्ट साइड का जो पोर्शन है, हमने unit matrix I is equal to जिसके डायगोनल जो मुख्य विकर्ण के एलिमेंट है वो वन वन है, बाकी एलिमेंट उसके अवयव जीरो है। ऐसे करके हमने लेफ्ट साइड में उसको यूनिट MATRIX में तीन ऑर्डर के यूनिट MATRIX में बदलने की कोशिश की, और जिन संक्रियाओं का उपयोग हमने लेफ्ट साइड में किया है उसी उन्हीं संक्रियाओं का उपयोग राइट साइड में किया है, अदरवाइज अनबैलेंस हो जाता और कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाती है। और कैलकुलेशन मिस्टेक इस रूप में होती है बच्चों की माइनस प्लस के कैलकुलेशन में हम गलती कर जाते हैं, तो इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करिए बच्चों। तो अगले स्टेप पर आप स्क्रीन पर ध्यान दें, लेफ्ट साइड में हमको यूनिट MATRIX प्राप्त हो चुका है one zero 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 one zero और जीरो जीरो वन।
अब इसको सिंप्लीफाई करने, ये अब अपान में नंबर नज़र आ रहे हैं तो वन अपॉन टू कॉमन ज़्यादा दिख रहा है, ज़्यादा अवयवों के साथ वन अपॉन टू है, तो बड़े आसानी से हम यहाँ पर वन अपॉन टू कॉमन निकाल दें तो ये वन माइनस वन वन मिल रहा है। अब वन अपॉन टू इसमें तो था ही नहीं, तो इसका मतलब इसको हमको दुगना करना पड़ेगा, तो ऋण आठ, तीन दूनी छः और ऋण दो, और इसमें वन अपॉन टू कॉमन निकल चुका है, तो पाँच ऋण तीन और ये आपको एक मिल रहा है। और ए तो हम already as it is note करते हैं। तो बच्चों आप देख रहे होंगे कि ये जो MATRIX है वो तीन ऑर्डर का MATRIX है। वो I three भी बोल सकते हैं या आप आई भी बोल सकते हैं। इसको I three बोलो या आई बोलो, एक ही मतलब है। आपको ये नॉलेज हो जाए कि ये तीन ऑर्डर का है, इसलिए मैं I three use कर रहा हूँ। और ये जो है, ये जो पोर्शन है वन अपॉइंट टू समेत जिसको मैं घेर रहा हूँ आपकी समझ, आपकी समझ को डेवलप करने के लिए, यही ए इनवर्स है। तो इसको हम ए इनवर्स इंटू ए कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि ए इनवर्स इंटू ए की वैल्यू होती है I three, या जिसको आप आई भी कह सकते हैं। और चूंकि ये तीन ऑर्डर का आ, MATRIX था इसलिए हमने इस बात को कहा है। तो इस इक्वेशन से आप इस इक्वेशन नंबर कोई भी डाल दीजिए, अल्फा डाल दीजिए, तो इससे स्पष्ट है कि ए इनवर्स मैंने किसको कहा है, इसको कहा है। तो this implies, direct आप एग्जाम में कह सकते हो कि A inverse is equal to हमें मिल रहा है वन अपॉन टू और वन माइनस वन, वन माइनस आठ, छः ऋण दो, पाँच ऋण तीन, एक। ये जो रिजल्ट है, ये देखिए ए इनवर्स जिसको मैंने घेरा है वो ए इनवर्स को रिपीट कर रहा हूँ। ए तो हम ऑलरेडी वैसा का वैसा ही नोट कर रहे हैं, जबकि ए आपको मालूम है, प्रश्न में आपको दिया था zero one two one two three और थ्री वन वन। इस MATRIX का जो थ्री इंटू थ्री ऑर्डर का MATRIX है, उसका जो रिजल्ट है, इसका प्रतिलोम है, वो वन अपॉन टू ये मिल रहा है। वास्तव में ये एडजॉइंट है, आप इसका वेरिफिकेशन जरूर करके देखें बच्चों, आपको होमवर्क हम दे रहे हैं, यहाँ पर आप नोट कर लें होमवर्क कि इसको आप A inverse is equal to adjoint of A upon determinant A से कैलकुलेशन करके देखें, और डिटरमिनेंट ए इसका निकाल के देखेंगे तो दो आएगा, इसके नौ कोफैक्टर्स मिलेंगे, उस कोफैक्टर के का इस्तेमाल करके आप वेरीफाई करके देखें कि जो मैं प्रारंभिक संक्रिया का उपयोग कर एक नई विधि से मैंने ए इनवर्स ज्ञात किया, क्या उसका रिजल्ट इससे मिलता है। तब आपको ये नॉलेज होगा, तब आपको ये कॉन्फिडेंट होगा कि प्रारंभिक संक्रिया का उपयोग करने से जो प्राप्त रिजल्ट है और इस मेथड से जो हम ए इनवर्स निकालते हैं वो सेम है। तो बच्चों मेरे ख्याल से आपको प्रारंभिक संक्रिया तीन ऑर्डर का मैंने आपके सामने डील किया, दो ऑर्डर का किया, दो ऑर्डर का साथ वही प्रक्रिया है, तीन ऑर्डर में लंबा कैलकुलेशन है। बस ये कंफ्यूज न, न रहे आपको कि सर हमको तीन ऑर्डर का जो मैट संग, प्रारंभिक संक्रिया का एक ही सवाल आपको आपने बताया, आपने समीकरण हल करने वाला तीन वेरिएबल वाला एक्स वाई जेड वाले सवाल नहीं बताए। दो ऑर्डर के साथ जिस प्रकार की प्रक्रिया, जिस प्रकार के टेक्निक, जिस सिद्धांतों का हम उपयोग करते हैं, उसी संक्रियाओं का, उसी सिद्धांतों का उपयोग तीन ऑर्डर के MATRIX में हम करेंगे। और बस अंतर ये है बच्चों कि उसमें कैलकुलेशन लंबा जाता है, जैसे कि आपने ये देखा, मैं इसकी सहायता से तीन ऑर्डर वाले MATRIX का, का, का सॉल्यूशन आपको के सामने डील कर सकता था, लेकिन जबरदस्ती दो ऑर्डर के साथ जो आपने समझ लिया है वो तीन ऑर्डर के, के साथ तीन वेरिएबल वाले इक्वेशन को x plus y plus z is equal to something, two x minus y plus z is equal to something, two x plus five y minus z is equal to ग्यारह, इस प्रकार के तीन चरों वाले रैखिक समीकरण को यदि मैं सॉल्व करने जाऊं तो वह प्रक्रिया, वह सिद्धांत वही होंगे जो दो ऑर्डर के साथ था। जिस टेक्निक से आपने उसको सॉल्व किया है उसी टेक्निक से आप होमवर्क में आपके सामने कह रहा हूं कि ए इनवर्स आप ज्ञात कीजिए और तीन चरों वाले समीकरण को हल करने की कोशिश करिए।